यस सर, अब बात आती है सर आगे हमें क्या देखना है सर। आगे हम देखते हैं सर हमारे पास चैप्टर इतने सारे हैं, इसको प्रैक्टिस कहां से करें और कैसे करना है। अगर मैं दिन की बात करूं सर तो दिन कितने हैं आपके पास बताइए। आज तारीख है मेरे ख्याल चौदह, मेरे ख्याल क्या है चौदह सर, चौदह गया, पंद्रह, सोलह और सत्रह टेंशन। तो हमारे पास चौदह है, पंद्रह है, सोलह है। मैं तीन दिन काउंट करूंगा क्योंकि आज को भी आपको दिन में कन्वर्ट करना भी है, पूरी रात जग के पढ़ना होगा। पंद्रह और सोलह फ्री है, उसके अकॉर्डिंग हम प्लानिंग लेके चलेंगे। तो यानी मैं मान के चल रहा हूं ढाई दिन या तीन दिन के हिसाब से प्रोविजन में बनाऊंगा। यहाँ पे तीन दिन है, ठीक है सर। <laughs> डे वन आज का दिन जिसने कर लिया है वो अगले वाले पॉइंट पे मेरे स्विच हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। डे वन, डे वन में जो करेंगे हम, आज जो करना है सर डे वन में, यानी आज के डेट पे, आज अभी की मैं अगर बात करूं तो हमें ये चैप्टर कर लेना चाहिए, लीवरेज डे वन आज ही हो जाना चाहिए। ये भी सर आज ही हो जाना चाहिए डे वन में सर, ये भी सर डे वन में, कुछ बच्चों ने कर भी लिया होगा प्लान के हिसाब से डे वन में, और सर ये और ये भी सर डे वन में, ये सारे चैप्टर आपने डे वन में कंप्लीट कर लेने हैं, ठीक है। ये आपका एक दिन हो गया प्लान। सर ये सारे चैप्टर डे वन में, जो बच्चे अभी स्टार्टिंग से भी कर रहे हैं ना, या फिर जो बच्चे, काफी सारे बच्चे तो देखो आज भी एनरोल हुए हैं, तो मैं बच्चों को बोलना चाहूंगा भाई आप एनरोल चाहे अब हुए हो चाहे पहले हुए हो, पहले वाले बच्चों को थोड़ा ज्यादा कॉन्फिडेंस होगा और जो आज एनरोल हो रहे हैं, आज पढ़ना चालू कर रहे हैं, उनको कम कॉन्फिडेंस होगा। लेकिन पैटर्न अगर आप लेके चलेंगे ना तो आपको बिल्कुल आसानी से पेपर सॉल्व हो सकता है। तो बस वो चीज कॉन्फिडेंस की बात हो सकती है, और बाकी पेपर तो वैसा ही आना है जैसा कि आप करके जा रहे हो और जैसा मैं बता रहा हूं यहाँ पे। तो sir <laughs> day one done. Sir leverage वाले को पता है कहां से करना है आपको, लीवरेज ओनली टेन ईयर। मेरे नोट से मत करिए अब लीवरेज, क्योंकि अब वक्त निकल गया। ओनली टेन ईयर। और किस टाइप का क्वेश्चन होगा मैं सारी बातें इसमें डिस्कस करूंगा। इसके अंदर आपको टाइप से कौन सा करना है जो इंपॉर्टेंट है, देखो जो आपको कर लेना चाहिए, बाकी नॉर्मल तो आता ही है। पॉइंट नंबर वन, जब आपको क्वेश्चन में डीओएल, डीएफएल और डीसीएल गिवन हो, हमने निकालना सीखा है जब गिवन हो। नंबर दूसरा सर इंक्रीज वाला, इंक्रीज वाला एग्जामिनर इसके ऊपर ज्यादा फोकस करेंगे। सिंपल वाला तो आता ही है इसके अंदर, ये टॉपिक पे ध्यान रखिएगा, छोड़ के मत जाइएगा कि आता है नहीं आता, जरूर करिएगा। आ, बच्चे कह रहे हैं सर शिवदास के क्वेश्चन कितने सॉल्व करने हैं। भैया शिवदास के क्वेश्चन देखिए, अगर पैटर्न कर लिया ना तो अब ऑडिट करिए आप फटाफट से। ऑडिट जो क्वेश्चन डाउट आता है मैंने आपको नंबर दे दिया है, चैट में जाइए और उस नंबर पे डाउट पूछ सकते हैं, Whats APP करिए डाउट के लिए, मैं हमेशा अवेलेबल हूं दो तीन दिन तक आप लोगों के लिए। भाई वो ऑनर्स का हुआ था program का रहता है, हाँ बिल्कुल कह रहे FINANCIAL MANAGEMENT का एग्जाम तो हो चुका है। तुषार कहता है वो ऑनर्स का हुआ था शायद। तुषार आप, मेरे को लगता है मैंने बैच में लिंक कहीं ऑनर्स के बच्चे भी ना आ गए हो।
और रेगुलर वालों का हो चुका है। सर ईबीआईटी में से कौन से क्वेश्चन करने हैं? ओनली टेन ईयर के। अब टेन ईयर में भी तो मैं स्पेसिफिक कर रहा हूं ना, क्वेश्चन ढूंढिए, ऐसे वाले क्वेश्चन ढूंढेंगे ना एक दो मिल जाएंगे आपको बस। और कुछ कुछ मैं कोशिश करूंगा कि कल, अभी तो सब चले गए और मैं अभी तो वीडियो बना रहा हूं, कल मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट भी भेज दूं कि ये ये क्वेश्चन कर लेना, जिससे कि आपका और ज्यादा इजीएस्ट हो जाए। सर टेन ईयर में से इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट क्या है sir? Indifference point, indifference point, इसमें ये वाला जरूर कर लीजिएगा। और सर दूसरा एक ईपीएस निकालना। सर दो पॉइंट कवर करिए और कुछ नहीं इसके अंदर है, दो ही चीज पे फोकस करिए सर, ये दो पॉइंट करेंगे बात खत्म। आ जाइए सर अगले पे। सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल में से, कॉस्ट ऑफ कैपिटल में तो आपको लगभग लगभग सारा ही करना होगा और टोटल ही करना होगा, इसके अंदर मैं डिनाई नहीं कर सकता कि ये छोड़ना ये करना है। सर पूरा करिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल में से आपका इसके अंदर क्या है, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये भी सर अभी फिलहाल टेन ईयर से करिए। टेन ईयर के अंदर अंदर मैंने वो क्वेश्चन डाल दिए हैं जिसके अंदर सब कुछ कवर हो जाता है, लगभग लगभग टेन ईयर के अंदर सारे क्वेश्चन डाल दिए हैं। और अदर से इधर उधर मत जाइएगा, कई बच्चे टेलीग्राम के ग्रुप पे भटक जाते हैं कि इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, फिर सोचते हैं पेपर लीक हो जाए मजा आ जाएगा एकदम से, और पेपर लीक हो गया, किसी ने बोल दिया पेपर लीक हो गया, आप सब इधर उधर, बस फोकस, स्टे फोकस आपको रहना है। फोन के अंदर आपका वाईफाई है, जिनके घर पे भैया फोन की सिम को आ, कॉल को बंद करिए, फ्लाइट मोड पे वाईफाई से देखिए। जिसके घर में लैपटॉप है सर फोन को डाल दीजिए आप डब्बे में, अभी बंद कर दीजिए, नेटवर्क भी नहीं आएगा। और आपको क्या करना है सर, लैपटॉप ऑन किया, लैपटॉप पे बैठे, टेबल पे रखा और बस जो वीडियो समझ में नहीं आ रहा ठीक है, बाकी टेन ईयर से क्वेश्चन करने बैठिए आप। सर ये मैंने एक दिन का टाइम दिया है, लेकिन ना ये आप बहुत जल्दी भी खत्म कर सकते हो जिसने प्रैक्टिस किया। ये सिर्फ टेन ईयर के क्वेश्चन प्रैक्टिस करिएगा, टेन ईयर के क्वेश्चन के अंदर। और इसको जिसने स्टार्ट नहीं किया है, इसका मैंने रिवीजन वीडियो बना दिया है, रिवीजन वीडियो देख लीजिए। पहले आप बेसिक दो तीन वीडियो देखिए, उसके बाद इसका रिवीजन वीडियो जरूर देखिए। एक बच्चों का काफी कंफ्यूजन था सर इसके अंदर डब्ल्यू ए सी सी और कॉस्ट ऑफ कैपिटल, तो मैंने कई बार शायद कहीं पे मैंने शायद बाय मिस्टेक कुछ और बोल दिया था, और कुछ और बोलने के बाद हुआ क्या सर, उसके अंदर प्रॉब्लम आ गई बच्चों को। तो मैं ये कहना चाहूंगा उस रिवीजन वाले लेक्चर के अंदर मैंने डाला हुआ है सर, कहां मिलेगा रिवीजन लेक्चर, जो चैप्टर है उसी के अंदर अलग से रिवीजन फोल्डर बना दिया है, उसके अंदर मिलेगा। टेन ईयर के कितने सवाल करने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का तो मैं लिस्ट देख के बना दूंगा। सर वैल्यू ऑफ फर्म में से क्या इंपॉर्टेंट है सर, इंपॉर्टेंट की अगर आप बात करते हो तो वैल्यू ऑफ फर्म में से इसके अंदर भी एमएम वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, इसे छोड़िएगा नहीं, इसे करके जाना है एमएम। बाकी ऑल्दो आपका एनआई अप्रोच, एनओआई अप्रोच ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन एमएम वाले को स्पेशली करके जाना है, एमएम वाले को छोड़ना नहीं है आपने, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सर आप ऑनर्स का भी सॉल्व करवा दो, बिल्कुल दोनों करवा देंगे, टेंशन मत लो। ऑनर्स का तो और आसान पेपर आया था, आप लोगों की फरमाइश सारी पूरी की जाएगी, चिंता मत करिए।
अब आ जाते हैं sir day one. Day one में कहां से चूज करना है सर? इसके अंदर सर, इसके अंदर आप, मैंने कहा टेन ईयर के, और टेन ईयर के अंदर से इसके क्वेश्चन उठा लीजिए। कहां से करिएगा? एक सर प्रैक्टिकल पेपर से भी करिएगा एमएम का, और एक आप कर लीजिएगा पेपर जो कि पास्ट पेपर है, पास्ट पेपर, पेपर से भी करिएगा सर, बाद में लास्ट में मिल जाता है सर। इन सभी का प्रैक्टिस पेपर से कर ले, इनफ है, पीछे वाले छोड़ भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है जो कि पेपर में आया हो, लेकिन इस वाले का पेपर का कर लीजिएगा। सर डिविडेंड डिसीजन, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है आपने, सारा करना है। टेन ईयर के करिए, पहले तो डेज बताने ना sir. Working capital, receivable management, dividend decision की बात कर रहे हैं सर। सर ये वाला जो है ना फर्स्ट यानी सेकंड डे जाएगा ये, यानी कल, ये भी सर सेकंड डे कल, ये भी सर सेकंड डे कल, और ये तीन चैप्टर कल चला जाएगा, और सर कैपिटल बजटिंग भी जाएगा कल। सर ऐसा थोड़ी, कैपिटल बजटिंग तो इतना बड़ा है। ये तीनों चैप्टर आपके ना, ये जो चैप्टर हैं ये तीनों चैप्टर आपके हो जाने चाहिए सर। कब तक हो जाने चाहिए सर? कल दोपहर के बारह बजे तक हो जाने चाहिए, कल दोपहर के बारह बजे तक हो जाना चाहिए ये तीनों चैप्टर। क्लियर? Okay sir. इसके बाद बारह बजे के बाद आपको कैपिटल बजटिंग स्टार्ट करना है। अब आ जाते हैं सर कहां से क्या करना है। अगर हम बात करें डिविडेंड पॉलिसी की, डिविडेंड पॉलिसी सर टेन ईयर के, एक भी क्वेश्चन मत छोड़िए सर। दो घंटे बैठिए ना, मैं बोलता हूं दो घंटे बैठिए, कैलकुलेटर लीजिए, लिख के कर सकते हैं तो लिख के करिए, और नहीं तो ऑडिट भी कर सकते हैं, फॉर्मूले पूरे करने हैं आपको। सर आज किस चैप्टर का रिवीजन होगा? आज रिवीजन नहीं होगा, आज तो स्ट्रेटेजी बता रहे हैं सर। कल मैं रिवीजन वीडियो जो डालूंगा वो मैं डाल दूंगा लीवरेज, ईबीआईटी और कॉस्ट ऑफ कैपिटल। और रिवीजन का मतलब क्या, आप पूरा करते आ रहे हो, बस एग्जाम से पहले अगर आपको मान लो कुछ डाउट है तो उसके अंदर क्विकली रिवीजन चैप्टर मैंने देखो वैल्यू ऑफ फर्म का बना दिया है, मैंने रिवीजन चैप्टर आपका कैपिटल बजटिंग का बना दिया है, और एक और रिवीजन चैप्टर मैंने कॉस्ट ऑफ कैपिटल का बना दिया है। सर डिविडेंड का मैं कल बनाऊंगा, जितने बनेंगे रिवीजन चैप्टर रिवीजन, अदरवाइज हम पेपर सॉल्व कर लेंगे, ठीक है सर। रिसीवेबल मैनेजमेंट और वर्किंग कैपिटल सर ये बारह बजे तक खत्म करना, इसे कहां से करना है सर? ये टेन ईयर में से सर, सब तो टेन ईयर में से ही करना है, बिल्कुल सब टेन ईयर में से। अभी मेरे नोट्स के अंदर है मैंने कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन डाले हुए हैं, तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन के चक्कर में नहीं पढ़ना है, प्रैक्टिस और हार्ड कॉपी सर टेन ईयर का हाथ में होना चाहिए, तो आपका बहुत जल्दी सॉल्व होगा। हाँ इसमें करते करते कोई डाउट होता है, नंबर दे रखा है, आप जरूर करिए उस पर। सर मैनेजमेंट ये कहां से करना है? रिसीवेबल मैनेजमेंट, इसको क्रेडिट पॉलिसी के नाम से भी जानते हैं हम और भी अदर नाम से जानते हैं। ये टेन ईयर के सर, इसके अंदर ना एक दो सवाल बड़े मुश्किल दे रखे हैं, तो टेन ईयर के आप स्टार्टिंग के पांच क्वेश्चन करिए, स्टार्टिंग के फाइव क्वेश्चन, कल बाकी मैं लिस्ट बना दूंगा इसकी, स्टार्टिंग के पांच क्वेश्चन और पास्ट पेपर के, पास्ट पेपर। एक बार मैं बता दूं कि जो 2000 मैंने उसके अंदर पेपर लगाए हुए हैं 10 ईयर के अंदर, कौन से 2020 और 21 का, उस पेपर को आधार बिल्कुल भी ना माने, उस पेपर के हिसाब से कुछ भी नहीं आएगा, पेपर उससे पहले वाले के पैटर्न पे आएगा, उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस जरूर कर सकते हैं आप। सर कैपिटल बजटिंग कहां से करें? सर कैपिटल बजटिंग के लिए मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा पहले आप डायरेक्टली रिवीजन वीडियो देखिए, कॉन्फिडेंस आएगा। इसमें मैंने दूसरे तरीके से कराया है। पहले आप रिवीजन वीडियो देखिए, रिवीजन वीडियो देखने के बाद आप एनपीवी वाले पहले क्वेश्चन मत करिएगा। एनपीवी वाले क्वेश्चन है ना मेरे ख्याल 15 16 तक, 16 तक क्वेश्चन एनपीवी वाले, वो पहले मत करिए, आप पहले कर लीजिए आफ्टर 16 वाले, जो 10 ईयर के अंदर आफ्टर 16 वाले करिए। जब आफ्टर 16 वाला हो जाए तब एनपीवी वाले पे आइएगा, एनपीवी के क्वेश्चन तब करना है। तो इसका करने का स्ट्रेटेजी है रिवीजन वीडियो देखिए, जिसने शुरू से नहीं करा वो भी रिवीजन वीडियो देखिए और उसके बाद पहले एनपीवी के बाद वाला करिए, फिर इस पे आइए। फिर डाउट होता है क्वेश्चन करिए, क्वेश्चन नंबर डले हुए हैं उसके हिसाब से कर लोगे। तो सर ये दूसरे दिन का एजेंडा, ये आज का है सर, ये आज का और ये कल का है। अब बच गया हमारे पास कल का टाइम, यानी आज कल हो गया परसों, तीसरा दिन। सर तीसरे दिन में टाइम वैल्यू ऑफ मनी और कैश मैनेजमेंट बहुत छोटा, टाइम वैल्यू ऑफ मैनेजमेंट छोटा सा और ईओक्यू भी बहुत छोटा सा है। ये नंबर 3 डेज पे चले गए सर। सर ये कब तक खत्म हो जाने चाहिए? प्रैक्टिस की मैं बात कर रहा हूं, पढ़ने की बात कर रहा हूं, नहीं तो खत्म तो ये बहुत दिनों तक भी नहीं करोगे आप। सर कब तक खत्म हो जाना चाहिए? ये खत्म हो जाना चाहिए आपका सुबह के, जैसे कि हम ये रात तक निपटाएंगे, कैपिटल बजटिंग शायद ना हो पाए कल वाले दिन में, तो थोड़ा सुबह तक भी लेके जाएंगे इसको। हम हार्डली 2 बजे तक, 2 बजे तक, 2 ओ क्लॉक तक इसे खत्म कर लेना है हमें, यानी ये वाला यूनिट 2 ओ क्लॉक के बाद हम जाएंगे किसके ऊपर शिफ्ट होंगे, थ्योरी पे। थ्योरी पे शिफ्ट होने के बाद हम पर्टिकुलर करेंगे। Sir time value of money के 8-10 क्वेश्चन है 10 ईयर में, वो कर लीजिएगा, इसके लिए 10 ईयर का। और 10 ईयर वाले सेक्शन में से इसका ना जो मैंने वीडियो डाला है कैश मैनेजमेंट ना, आप 10 ईयर वाले सेक्शन से कर लीजिए, कैश मैनेजमेंट 10 ईयर वाले सेक्शन से कर लीजिए, वो पूरा हो जाएगा आपका। 3 ही क्वेश्चन है, 3 या 4 क्वेश्चन वो कर लीजिएगा, और ईओक्यू पहले के जैसा है। तो ये पूरा का पूरा पैटर्न और 3 दिन का है। अब आपको मेरे हिसाब से क्या क्वेश्चन करना है नहीं करना है ये समझ में आ गया होगा। इसके अंदर मैंने टॉपिक भी डाला, sir time value of money में टॉपिक नहीं डाला, ईएमआई वाला करके जाइएगा, इसमें ईएमआई वाला, इसके अंदर सर ईएमआई वाला करके जाइएगा, जिसके अंदर एन, आपका पीवीएफ या सीवीएफ का हमने काम किया था। सर कैश मैनेजमेंट में कुछ भी नहीं है, ईओक्यू में कुछ भी नहीं है, कैपिटल बजटिंग में कुछ भी नहीं है। वर्किंग कैपिटल के अंदर सर आप करके जाइए, कौन सा टॉपिक करिएगा वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल में ना एक ऑपरेटिंग साइकिल भी है, इसको छोड़ना नहीं है, रेगुलर में यही आया था, ऑपरेटिंग साइकिल आ गया था, तो इसके फॉर्मूले लर्न करके जाएंगे। तो होपफुली टेन ईयर नहीं हो तो आज कैसे करेंगे भैया? टेन ईयर देखिए किसी से भी लीजिए आप, चाहे किसी के पास पीडीएफ पड़ा हो पीडीएफ लीजिए, टेलीग्राम पे जाना है टेलीग्राम पे जाइए, नियर बाई बुक शॉप पे जाइएगा वहां पे अभी भी मिल जाएगा। अभी आठ ही बजे जाइए दौड़ के फटाफट भैया बुक दे, सौ रुपए डेढ़ सौ रुपए का टेन ईयर है वो ले लीजिए। और हार्ड कॉपी से ना आपका आउटपुट अच्छा आएगा। बाकी भैया ग्रुप वगैरह में किसी से भी बोलिएगा चैट पे बन जाएगा। मैं एक टेलीग्राम का ग्रुप बना दूंगा for the purpose of exam, exam time तक मैं टेलीग्राम का ग्रुप बना दूंगा, और या कोशिश करता हूं कि जैसे भी रहे मैं एग्जाम टाइम तक के लिए मैं एक टेलीग्राम का आज ही ग्रुप बना के डाल दूंगा चैट में, कमेंट में सभी को आप ज्वाइन हो जाइएगा, जिसको जो कन्वर्सेशन करना है वो बच्चा आपस में वहां पे बातें कर सकता है। ठीक है सर। ऑपरेटिंग साइकिल में डाउट है, ऑपरेटिंग बिल्कुल डाउट है तो डाउट भेजिए ना, आपको कस्टमर नंबर दे रखा है मैंने, जो दूसरा नंबर भेजा था ना चैट में जाइए उस पर डाउट भेजिए और ऑपरेटिंग साइकिल का आपका सॉर्ट आउट होगा। थोड़ा लेट हो जल्दी हो लेकिन सॉल्व जरूर होगा आपका डाउट, ऐसे चिंता वाली कोई बात नहीं है। और किस बच्चे का सर आप ऑनर्स का भी सॉल्व करवा देना, बिल्कुल। चलिए शिवानी का हैंड रेज आया हुआ है, मयंक आया हुआ है। बच्चे पूछ रहे हैं सर पास्ट पेपर कहां से करना है? पास्ट पेपर आपको बैक में गिवन है वहीं से करना है। टेन ईयर देखेंगे ना, मेरे पास तो है नहीं टेन ईयर, टेन ईयर के पीछे से आपको मिल जाएगा पास्ट पेपर।